Hello friends, तो आज हम लेकर आए हैं गर्मी स्पेशल ठंडा ठंडा एक ऐसी रेसिपी जिसे खाने के लिए पड़ोसी भी आपके घरमेहमान बनकर आ जाएंगे। और इसे बनाएंगे हम तावे में। और अगर आप mango लवर है तो इस रेसिपी को तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। और इस रेसिपी को हम बिना मावा, बिना चाशनी, बिना काजू, बिना बादाम के बनाएंगे और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम ले लिए हैं mango प्यूरी। तो यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के पका हुआ आम लिए थे, बहुत ही मीठा आम था, उसका हम छिलका निकाल लिए थे। छिलका निकाल कर mango के पल्प को हम मिक्सर जार में डालकर उसको हम पीस लिए थे और इस तरह से हम इसका mango प्यूरी बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो ये दो आम का mango प्यूरी है, तो इसे हम पूरा अभी यूज नहीं करेंगे, इसमें से हम और निकाल कर साइड में रख लेंगे, इसे हम बाद में इसी रेसिपी में आगे यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम आधा से कम निकाल लेंगे एक बाउल में और आधा से ज़्यादा हम इस बड़े वाले बाउल में रहने देंगे। तो अभी हम छोटे वाले बाउल में निकाले हैं आधा से कम mango प्यूरी, तो इसको हम साइड में रख देंगे और आधा से ज़्यादा बड़े वाले बाउल में हम रहने दिए हैं जिसे हम अभी यूज करेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे एक Cup suji. तो यहाँ पर हम बारीक वाले suji लिए हैं, आप चाहें तो बारीक वाले या मोटा वाला जो भी suji आपके पास है ले सकते हैं। suji को डालने के बाद हम इस mango प्यूरी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम रेस्ट पर छोड़ेंगे। तो आप जितना देर रेस्ट पर छोड़ेंगे उतने अच्छे से suji फूल जाएगा। और जब इस तरह से suji mango प्यूरी के साथ फूलेगा ना, तो suji के अंदर तक mango का फ्लेवर जाएगा। तो ये देखिए इसको हम मिक्स कर लिए हैं। तो अब इसको हम ढक देंगे और ढक कर इसको हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है, तो इसका ढक्कन हम हटा लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो यहाँ पर एक Cup दूध लिए थे, तो पूरा दूध एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिलाते हुए इसका हम घोल बना लेंगे। तो एक बार डालने से क्या होता है, इसमें लम्स यानी कि गांठ बनने लगती है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और इसे मिलाते जाना है। तो यहाँ पर हम एक Cup दूध लिए थे, तो एक Cup दूध में आप देख सकते हैं आधा से ज़्यादा दूध इसमें हम डाले हैं और आधा से कम दूध बच गया, यानी कि एक तिहाई दूध हम इसमें यूज किए हैं। और अब हम इसमें डाल लेंगे दो टेबल स्पून पिसा हुआ चीनी। अभी हम ज़्यादा चीनी नहीं डालेंगे और चीनी का हम आगे भी यूज करेंगे, तो इसलिए अभी हम दो टेबल स्पून ही चीनी डाले हैं। चीनी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप पिसा हुआ चीनी डालिएगा ताकि ये जल्दी और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। चीनी अगर पिसा हुआ नहीं है तो आप इसको मिक्सर जार में डालकर पीस के ले सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें डाल लिए हैं वन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल।
रिफाइंड ऑयल के जगह पर आप यहाँ पर बटर भी ले सकते हैं और इस ऑयल को डालने से आपका इसका रिजल्ट आगे इस रेसिपी में मिलेगा, यानी कि या आपका जो रेसिपी है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। और अब हम इसमें लास्ट में डाल लेंगे आधा छोटा चम्मच मीठा सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा। इसे डालने के बाद हम एक से दो बार इसे फेंट लेंगे। मीठा सोडा डालने से ये जो घोल है बिल्कुल फ्लफ़ी और लाइट वेट हो जाता है, जिसके कारण हमारा जो nasta है फुला फुला और सॉफ्ट बनता है। तो घोल हमारा तैयार हो गया है, तो इसको लेकर हम आ गए हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक Tawa रखे हैं और Tawa में हम अच्छे से तेल लगा लेंगे। ज़्यादा तेल इसमें नहीं डालना है, बस Tawa को अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेना है। और गैस के फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखेंगे और Tawa को ऊपर हाथों को ले जाकर चेक करेंगे। जैसे ही हाथों में हीट आ रही है, इसका मतलब Tawa हमारा अच्छे से गर्म है। तो अब यहाँ पर जो हम घोल बना रहे हैं suji और mango प्यूरी का, उस घोल को लेंगे और इस तरह से चम्मच से उठाएंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम घोल को डालेंगे। यहाँ पर हम छोटे-छोटे साइज़ के पीस बना रहे हैं ताकि देखने में अच्छा लगेगा। आप चाहे तो यहाँ पर बड़े साइज़ के भी पीसेस बना सकते हैं, उसे आप बाद में कट करके खा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जितना एक बार में Tawa में आ सकता है उतना हम डाल लिए हैं और डालने के बाद इसको एक डेढ़ मिनट तक हम इसी तरह से पकने देंगे। डेढ़ मिनट के बाद जैसे ही ऊपर से ड्राई हो जाएगा तो इसको हम एक एक करके पलट लेंगे और इसे पलट कर हम दूसरे साइड भी पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं इस साइड से बहुत ही प्यारा सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है। तो इसी तरह से हम इसको दूसरे साइड भी मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। ध्यान रखिए इसे हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाना है। और थोड़ी देर के बाद इसको हम फिर से पलट लेंगे। तो आप देख सकते हैं दूसरे साइड भी बहुत अच्छे से पक गया है। तो अब इसको हम एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इसी तरह से हम बाकी सब बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो आपको मैं उठाकर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे से पका है और इसमें बहुत ही अच्छे से जाली बना हुआ है। तो अब इसको हम साइड में रख देंगे और यहाँ गैस पर हम रख लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डाल लेंगे एक लीटर दूध। तो यहाँ पर आप दूध उबला हुआ या कच्चा जो भी आपके पास है ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम कच्चा दूध लिए हैं। तो अब गैस के फ्लेम हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें हम एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। तो गैस के फ्लेम हम लो कर देंगे और इसको हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। और अब हम गैस के फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे हम इसी तरह से चलाते हुए दूध को रिड्यूस होने तक पकाएंगे, यानी कि जितना दूध लिए हैं उसका आधा होने तक पकाना है। और कढ़ाई के साइड में जो मलाई जम रहा है उसको हम इस तरह से स्क्रैच करके दूध में डालते जाएंगे और इस तरह से दूध को चलाते हुए इसको हम आधा होने तक पका लिए हैं, यानी कि एक लीटर दूध लिए थे वो आधा लीटर हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर इसमें हम तीन टेबल स्पून चीनी डाले हैं।
तो चीनी यहाँ पर हम पिसा हुआ डालें, आप चाहे तो साबुत चीनी भी डाल सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें डाल लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच इलायची पाउडर। इसे डालने के बाद अब हम इसको चलाते हुए एक मिनट तक इसी तरह से इसे हम पका लेंगे। और आप देख सकते हैं ये दूध हमारा बिल्कुल मलाईदार और गाढ़ा बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम गैस के फ्लेम बंद कर देंगे और इसे नीचे उतार कर एक बाउल में निकाल लेंगे। तो इस बाउल में दूध को ट्रांसफ़र करने के बाद इसको हम इसी तरह से थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर छोड़ने के बाद ये दूध जब हल्का ठंडा हो गया है तो अब इसमें हम डाल देंगे mango प्यूरी। जो mango प्यूरी हम निकाल कर रखे थे, बोले थे आगे हम यूज करेंगे। तो इसको डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इस दूध में भी mango का फ्लेवर आ जाएगा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे suji और mango का जो पैनकेक बनाए थे उसे। तो इस तरह से इसको हम इसमें डाल दिए हैं और डालने के बाद अब हम इसको चम्मच से अंदर के साइड दबाएंगे ताकि ये अंदर इस दूध में जाने के बाद ये अच्छे से फूल जाएगा और फूलने के बाद बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएगा। और अब हम इसको पिस्ता से गार्निश कर देंगे। आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। तो ये mango dessert हमारा रेडी हो गया है, लेकिन अभी इसे हम नहीं खाएंगे। इसको हम एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब इसको हम सर्व करेंगे। तो ये लीजिए ठंडा ठंडा डेजर्ट बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।